हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट जस्ट फॉर कोड। दोस्तों आ गया हूं आप लोग के लिए अमेजिंग पार्ट लेकर के MERN CRUD operation development का ये जो हमारा project चल रहा था उसी का ये पार्ट है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो वीडियो है वो इस वाले प्लेलिस्ट में जाएगा, MERN CRUD operation जो प्लेलिस्ट बनाया गया है इसी में जाएगा। यूट्यूब चैनल पर विजिट करना है जस्ट फॉर कोड पर और प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाना है। इस प्लेलिस्ट को ब्राउज करिएगा, स्टेप बाय स्टेप ही वीडियो देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। लास्ट टाइम हम यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर रहे थे और याद रहे रजिस्ट्रेशन जब हम कर रहे थे तो यहाँ से डुप्लीकेट ईमेल इंसर्ट हो जाता था, ऐसा नहीं होना चाहिए। देखिए मैंने रजिस्टर पे क्लिक किया फॉर्म फिल करके तो डुप्लीकेट ईमेल यहाँ पर रजिस्टर हो जाता है। ये देखिए एक ही ईमेल से बहुत सारा डेटा इंसर्ट हो चुका है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि हमने यूनिक डिफाइन किया था ईमेल को। तो सबसे पहले तो अपने project को कंपाइल कर लीजिएगा, फ्रंट एंड को भी और backend को भी, नोड मोड लिख करके। नोटिस करिए जो आपका project है उसको कोड में ओपन कर लेना है। backend वाले फोल्डर के अंदर से मॉडल के अंदर से register dot model dot J S, ये देखिए नेम का वैल्यू हमने स्ट्रिंग डिफाइन किया, इसके ठीक नीचे ईमेल होगा। यूनिक का वैल्यू हमने ट्रू किया था बट ईमेल यूनिक नहीं हो रहा है, तो वो वजह यह है कि इसके वजह से हो रहा है। नोटिस करिए डेटाबेस में फुल नेम नहीं आ रहा है, जो कि फॉर्म में आपका फुल नेम है, ये फुल नेम है ना फॉर्म में, ये नहीं आ रहा है। तो ऐसा एक ही रीज़न हो सकता है कि हमने इसके नेम कीवर्ड का वैल्यू या तो नेम नहीं रखा होगा, ठीक है। देख लेते हैं कि जो फॉर्म है हमारा उसके नेम कीवर्ड का वैल्यू क्या है, ठीक है। यहाँ नहीं करना है हमें, फॉर्म में जाएंगे तो फॉर्म आपका कहाँ मिलेगा, फ्रंट एंड के अंदर। तो फ्रंट एंड के अंदर से S R C app dot J S X open कर लीजिएगा, कंट्रोल एफ करिए और इसमें फाइंड करिए कि आपने फुल नेम कहाँ लिखा है। ये देखिए नेम का वैल्यू फुल नेम है, तो हमें स्कीमा में फुल नेम के नाम से ही प्रॉपर्टी बनाना चाहिए। तो register dot model dot J S में ये जो नेम का वैल्यू है इसको फुल नेम कर देना है। इतना करने के बाद अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले आपका जो डेटाबेस है उसको डिलीट करना है। ये जो करंट वाला डेटाबेस होगा इसको आपको यहाँ से इस तरीके से डिलीट कर देना है, ये डिलीट हो जाएगा, ठीक है। डिलीट करने के बाद ये जो पेज होगा इसको एक बार रिफ्रेश कर देना है इस तरीके से, ठीक है। रिफ्रेश करने के बाद अभी आपको वी एस कोड में आना है, ऐप डॉट जी एस एक्स में कंट्रोल एफ करिए ऑन फिनिश को, यानी कि ऑन फिनिश आपने कहाँ लिख रखा है वो फाइंड कर लीजिए, ये रहा। नोटिस करिए आपने सक्सेस होने के बाद आपने मैसेज दिया था, इसी सक्सेस होने से पहले ये जो आपका इमेज यूआरएल होगा इसको नल करना होगा। तो सेट I M G U R L इस वाले फंक्शन को कॉल करिएगा। आपके पास स्टेट है, इस फंक्शन को कॉल करके इसमें नल यानी कि जो इसका इनिशियल स्टेट था वो डिफाइन कर दीजिएगा इस तरीके से, बस इतना करना है। और इसके ठीक नीचे जो कैच ब्लॉक है उसमें एरर को कंसोल कर देना है, तो कंसोल डॉट लॉग इसका यूज करेंगे और जो हमारा एरर है इसको कंसोल तरीके से कंसोल जरूर कर दीजिएगा। और MongoDB कंपास के अंदर देख लीजिएगा, अगर आपने डेटाबेस ना डिलीट किया हो तो डिलीट जरूर कर दीजिएगा यहाँ से।
backend वाला कंपाइलेशन उसको बंद करना है। तो सी एल एस करके backend को बंद करिएगा, फिर से नोड मोन करिएगा, यानी कि backend का कंपाइलेशन बंद जरूर करना है। उसके बाद आपको पेज रिफ्रेश करना है, ये फ्रंट एंड वाला पेज रिफ्रेश करना है, फिर से आपको फॉर्म फिल करना है यहाँ से और रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। नोटिस करिए रजिस्ट्रेशन सक्सेस। अभी यहाँ पर MongoDB कंपास के अंदर जाइए, पेज रिफ्रेश करिए, यानी कि कंट्रोल आर प्रेस कर देंगे, करंट के नाम से डेटाबेस रजिस्टर। इसमें देखिए फुल नेम भी आ गया, ईमेल आ गया और ये प्रोफाइल भी आ गया जो हमने अपलोड किया है। ठीक है, देखिए अगर हम यही ईमेल दोबारा इंसर्ट करें तो इंसर्ट नहीं होना चाहिए, तो फिर से आएंगे, फॉर्म फिल करेंगे, लेकिन यहाँ से प्रोफाइल नहीं चूज़ करेंगे। बिना प्रोफाइल के आप पूरा फॉर्म फिल करिए, सेम ईमेल डालिएगा, मोबाइल नंबर, उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ और जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। इस तरीके से जेंडर सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको एड्रेस डाल देना। रजिस्टर पे क्लिक करिएगा, नोटिस करिए अनेबल टू इंसर्ट डेटा, ये मैसेज आ गया ना। ये मैसेज क्यों आया? क्योंकि ईमेल आप सेम डाल रहे हो। अगर हम यूनिक ईमेल डालें तो इंसर्ट हो जाएगा, लेकिन उससे पहले जो कंसोल है उसको ओपन करिए ज़रा। कंसोल में देखिए ये जो एक्सओएस एरर आया होगा इसको ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद आपको रिस्पॉन्स को ओपन करना है। ये देखिए रिस्पॉन्स के नाम से एक प्रॉपर्टी बनता है, इसमें ओपन कर लेंगे। रिस्पॉन्स के अंदर से डेटा ओपन कर लेंगे, डेटा के अंदर से एरर और एरर के अंदर से कोड रीड करेंगे। तो ये जो कोड आया है ना 11,000, ये यूनिक के लिए होता है। इसी से हम मैच करेंगे और अगर ये कोड आया है तो ये जो ईमेल है इसके ठीक नीचे हम एरर शो करेंगे यहाँ पर, यानी कि मैसेज शो करेंगे कि this email is already exist. तो ये मैसेज शो करने के लिए आपको यहाँ आ जाना है कैच ब्लॉक के अंदर। ये कंसोल आपने किया था, इसको हटा देना है, इफ कंडीशन पास करना है, इफ क्या है हमारा एरर, उसके अंदर से डॉट रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स के अंदर से डॉट डेटा और डेटा के अंदर से डॉट एरर डॉट कोड, इसको चेक करना है क्या ये 11,000 के बराबर आया है। इस तरीके से आपको यहाँ पर मैच कर लेना है। अगर ये कोड 11,000 के बराबर है तो यहाँ पर आपको क्या करना है, रिटर्न कर देना है। क्या रिटर्न करना है, यानी कि रिटर्न कीवर्ड का करेंगे और यहाँ से हम उसके नीचे मैसेज रिटर्न करेंगे। तो ऊपर की तरफ देखिए ये जो हैंडल इमेज वाला होगा ना, इसके एल्स ब्लॉक में, एल्स ब्लॉक में एक लाइन ये वाला कॉपी कर लीजिएगा। ठीक है, ये पूरा लाइन कॉपी करना है कंट्रोल सी करके, ये जो R E G form dot set fields है ना, उसके बाद हैंडल इमेज को मिनिमाइज कर देना है। नीचे की तरफ रिटर्न के ठीक बगल में इसको आपको पेस्ट करना है और यहाँ प्रोफाइल जहाँ लिखा होगा यहाँ पर आपको ईमेल लिख देना है ताकि ईमेल के नीचे ही मैसेज दिखे और यहाँ पर आपको डिफाइन कर देना है ऑलरेडी, ऑलरेडी एग्जिस्ट, है ना। यहाँ, यहाँ पर ऐसे लिख दीजिए ऑलरेडी एग्जिस्ट दिस ईमेल, कुछ भी आप मैसेज दे, दे सकते। मैंने मैसेज दे दिया। अगर एरर कोड ये होगा तभी ये मैसेज प्रिंट होगा, अदरवाइज ये जो आपका अनेबल टू इंसर्ट डेटा है ये प्रिंट होता रहेगा। चलिए ज़रा इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। आइए ज़रा फिर से फॉर्म पूरा फिल करेंगे और मैंने थंबनेल नहीं चूज़ किया है, रजिस्टर पे क्लिक करूंगा, ये देखिए ऑलरेडी एग्जिस्ट। ठीक है, अगर हम ईमेल चेंज करें और रजिस्टर पे क्लिक करें तो रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। ये देखिए रजिस्ट्रेशन हो गया और यहाँ पर डेटाबेस में कंट्रोल आर प्रेस करेंगे या इस पर क्लिक करके रिफ्रेश करेंगे तो नोटिस करिए यहाँ पर यूनिक ईमेल आया और देखिए जो प्रोफाइल आया है, आपने थंबनेल अपलोड नहीं किया था तो जो आपका प्रोफाइल आया है वो कहाँ से आया है, ये डमी वाला जो आपने दे रखा है ना यहाँ पर ऊपर की तरफ, ये डमी प्रोफाइल गया।
ठीक है, तो ये काम हमने कर लिया। आपको कुछ और डेटा इंसर्ट कर देना है, कुछ प्रोफाइल के साथ, कुछ बिना प्रोफाइल के, और यूनिक ईमेल डालिएगा, यहाँ पर सारा डेटा इंसर्ट हो जाएगा। नोटिस करिए ये जो डेटा है ये स्टैटिक तरीके से दिख रहा है, ठीक है, यानी कि ये स्टैटिक है। हमें dynamic डेटा यहाँ पर जो डेटाबेस के अंदर स्टोर्ड है वो ला करके शो करना है। तो वी एस कोड में आ जाइए। सबसे पहले आपका जो डेटा होगा ये इसको मिनिमाइज कर दीजिएगा, इसका कोई काम नहीं है, इसको मिनिमाइज कर दीजिए और यहाँ से हटा दीजिए, ठीक है, इस तरीके से हटा दीजिए। इसी के ठीक ऊपर या नीचे, इसके ऊपर देखिए क्या है, ये ये आपका कॉल्यूम्स है, ठीक है। तो ये जो कॉल्यूम्स है ना, इसी के ठीक नीचे या ऊपर कहीं पर भी, नीचे ही कर लेते हैं। ये हमारा हैंडल इमेज वाला है, ये ठीक नीचे आपको एक कांस्टेंट बनाना है। सबसे पहले तो कुछ चीज़ों को आप इंपोर्ट करिए, ज़रा ऊपर की तरफ जाइए। आपको याद होना चाहिए कि हमने एक्स यू एस को जो है इंस्टॉल किया था, तो एक्स यू एस ऑलरेडी इंपोर्टेड है। अभी आपको इंपोर्ट कीवर्ड का करना है और यहाँ पर use S W R from S W R, इसके अंदर से आपको इंपोर्ट कर लेना है। ये, ये चीज़ आपको याद होना चाहिए, हमने इंस्टॉल किया था एस डब्ल्यू आर को। कॉमा से सेपरेट करके यहीं पर म्यूटेट के नाम से एक फंक्शन होता है, इसको भी आपको इंपोर्ट कर लेना है, म्यूटेट के नाम से होता है। तो S, use S W R hook को और म्यूटेट को आपको इंपोर्ट कर लेना है। अब नीचे की तरफ आ जाइए, नीचे की तरफ यहाँ पर कांस्टेंट बनाएंगे ज़रा इस तरीके से, रिस्ट्रक्चर करते हुए डेटा के नाम से और अगला एरर के नाम से। और जो आपका यूज एस डब्ल्यू आर फंक्शन है, इसको आपको यानी कि यूज एस डब्ल्यू आर को आपको फंक्शन के रूप में कॉल करना है, ये हुक होता है, तो आपको फंक्शन के रूप में कॉल कर लेना है। यहाँ पर एरर को डिस्ट्रक्चर करिएगा ध्यान से, और ये डेटा है, ठीक है। इसमें दो आर्गुमेंट आपको देना होता है, एक तो आपको जिस एपीआई का रिक्वेस्ट करना चाहते हैं वो एपीआई, तो हमें स्लैश रजिस्टर इस वाले एपीआई का रिक्वेस्ट करना है, कॉमा से सेपरेट करेंगे, फेचर के नाम से एक फंक्शन यहाँ पर देंगे, ठीक है। इस फंक्शन का डिफिनीशन आपको करना होगा, तो इस फंक्शन का डिफिनीशन इसके ठीक ऊपर करेंगे, एक कांस्टेंट बनाएंगे ज़रा इस तरीके से फेचर के नाम से, और यहाँ पर हम जो है यूआरएल को रिसीव कर लेंगे। कौन सा यूआरएल होगा ये, ये वाला यूआरएल यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। कॉल बैक डिफाइन करिएगा और आसिंक कीवर्ड यहाँ पर जरूर लगाइएगा, क्योंकि हमें आसिंक क्रियनुअस रिक्वेस्ट करना है, तो आसिंक डिफाइन कर देंगे। और यहाँ पर आपको ट्राई ब्लॉक को स्टार्ट करना है, कैच ब्लॉक को भी स्टार्ट करेंगे इस तरीके से, एरर को रिसीव कर लेंगे और यहाँ से हम रिटर्न कीवर्ड का करके नल रिटर्न कर देंगे। तो रिटर्न डिफाइन करिए इस तरीके से ज़रा, और नल को यहाँ से रिटर्न कर दीजिए, टर्मिनेट कर देंगे। अब ये जो आपने नल रिटर्न किया वो इस वाले एरर वाले में आ जाएगा। यहाँ पर आपने डिस्ट्रक्चर किया ना यूज एस डब्ल्यू आर के अंदर से एरर, तो यहाँ से अगर कोई एरर होगा नल यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको डेटा रिसीव करना है, तो कांस्टेंट बनाइएगा ज़रा इस तरीके से डिस्ट्रक्चर कर, करते हुए डेटा के नाम से, और जो आपका एक्स ओ एस है, एक्स ओ एस जो आपने ऊपर की तरफ इंपोर्ट कर रखा है, इसके अंदर से गेट फंक्शन कॉल करेंगे, और जो जिस यूआरएल का आपको रिक्वेस्ट करना है वो यूआरएल यहाँ पर है, वो डिफाइन कर दीजिए, यहाँ पर टर्मिनेट कर देंगे। और अवेट कीवर्ड यहाँ पर जरूर लगाएंगे क्योंकि रिस्पॉन्स आने में थोड़ा सा तो टाइम लगेगा ही, तो अवेट कीवर्ड यहाँ पर लगा देंगे। हमने डेटा को डिस्ट्रक्चर क्यों किया, हो सकता है कि हम यहाँ पर इस तरीके से भी लिख दें, रिस्पॉन्स के नाम से रिसीव कर लें, कोई इशू नहीं है। और रिटर्न कीवर्ड सर्च करके हम यहाँ पर रिस्पॉन्स के अंदर से डेटा को रिटर्न कर देंगे, यानी कि आर एस डॉट डेटा।
इस तरीके से भी हम रिटर्न कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पर जो भी आप वेरिएबल बनाएंगे या कांस्टेंट बनाएंगे उसके अंदर से आपको डेटा रिटर्न करना होगा। इसलिए मैंने यहाँ पर डायरेक्ट डेटा को ही डिस्ट्रक्चर कर लिया ताकि हमें किसी के अंदर से ना रीड करना पड़े डायरेक्ट, इसलिए हमने डेटा को डिस्ट्रक्चर किया और रिटर्न कर देंगे डेटा को। तो अब यहाँ से जो आप डेटा रिटर्न कर रहे हो वो कहाँ जाएगा, वो इस वाले डेटा में आ जाएगा। ये जो डेटा है इसमें आ जाएगा। इसको जरा आप यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग कर दीजिए। तो मैंने कंसोल डॉट लॉग इसका यूज किया, डेटा और एरर दोनों को ही कंसोल कर दिए दोनों, ठीक है। और ये जो डेटा है ना, इसको ऑलरेडी हमने टेबल में यूज कर रखा है। नीचे की तरफ जाइए, ये देखिए टेबल में आपका डेटा यूज हो रहा है डेटा सोर्स में। इसमें डमी डेटा यूज हो रहा था जो कि हमने हटा दिया है और टेबल में अभी आपका यही डेटा यूज हो जाएगा। इसमें डेटाबेस से डेटा आएगा, ठीक है, यानी कि इसमें आपका डेटाबेस से डेटा आएगा, उसी डेटा को आपने टेबल में भी डिफाइन कर दिया है। तो use S W R page load होते ही रिक्वेस्ट करेगा और इसमें डेटा निकाल कर रख देगा। वही डेटा आपने टेबल में पास कर दिया और वही आपने कंसोल कर दिया है। अभी अगर आप कंसोल में जाकर के देखेंगे, एक बार पेज रिफ्रेश कर लीजिएगा, ठीक है। कंसोल में एक एरर आ रहा है, डेटा इज नॉट डिफाइंड, देख लेते हैं, वहाँ पर जाएंगे। अच्छा, यहाँ पर नोटिस करिए हमने कॉलन लगा दिया, जबकि यहाँ पर हमें कॉमा लगाना चाहिए था, तो यहाँ पर कॉमा लगाइएगा। अब यहाँ पर जाकर के देखेंगे थोड़ी देर में तो डेटा यहाँ पर आ जाएगा। पेशेंस रखेंगे, कंसोल नोटिस करिए डेटा आ गया, जिसमें हमारा चार डेटा है, ठीक है, ये सारा डेटा आ गया। और ये जो एरर आता है ना, यानी कि ये वार्निंग है, each child in a list should have unique key, यानी कि ये जो डेटा आपने पास किया टेबल में, इसमें की के नाम से प्रॉपर्टी होना चाहिए और वो यूनिक होना चाहिए, ठीक है। तो इसको हम देखेंगे आगे कि कैसे सॉल्व करना है। कोई ये कोई इससे कोई इशू नहीं होने वाला है, आपको टेंशन मत लीजिए। डेटा आ गया और जो डेटा आपने टेबल में पास किया उसके वजह वो, वो भी यहाँ पर आ गया। देखिए प्रोफाइल में डायरेक्ट ये स्ट्रिंग आ रहा है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए, यहाँ पर इमेज आना चाहिए। ये इमेज का ही स्ट्रिंग है, बाकी आगे सारा डेटा आ रहा है। देखिए जेंडर भी आ रहा है, जो भी आ रहा है और ईमेल आ रहा है। नेम नहीं आ रहा है क्योंकि नेम की जगह पे हमें फुल नेम रीड करना होगा। इसको फिक्स करेंगे और सबसे पहले हम इसको फिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर इमेज दिखना चाहिए, तो कॉलम्स में जाएंगे, ये कॉलम्स जो है इसमें जाएंगे और ये देखिए प्रोफाइल है ना, ठीक है, ठीक नीचे आपको कॉमा से सेपरेट करना है और यहाँ पर रेंडर फंक्शन को कॉल, यानी कि रेंडर प्रॉपर्टी सेट करना है। इसका वैल्यू एक कॉलबैक फंक्शन होता है, तो फंक्शन ब्रैकेट दीजिएगा, कॉलबैक डिफाइन करिएगा और यहाँ पर आपको पैरेंथेसिस ही असाइन करना है। इस पैरेंथेसिस में हम इमेज टैग को स्टार्ट करेंगे, इमेज कंपोनेंट को ऑलरेडी आपने इंपोर्ट कर रखा होगा। यहाँ पर आपको फर्स्ट आर्गूमेंट में अंडरस्कोर और सेकंड आर्गूमेंट में ऑब्जेक्ट रिसीव कर लेना है। तो इसमें कौन सा ऑब्जेक्ट आ जाएगा, जो आपने डेटा पास किया टेबल में उसी का एक एक ऑब्जेक्ट इसमें आएगा, ठीक है। अब इसी ऑब्जेक्ट के अंदर से आपको यहाँ पर एसआरसी के नाम से प्रॉपर्टी सेट करना है और ये जो आपका ओबीजे है इसी के अंदर से डॉट प्रोफाइल रीड कर लेना है, तो इससे इमेज आ जाएगा। अब वहाँ पर स्ट्रिंग आ रहा था, अब नहीं आएगा। विद के नाम से प्रॉपर्टी सेट करिएगा, विद भी कंट्रोल करना होगा। विद आप यहाँ पर फोर्टी डिफाइन करिएगा, क्लास नेम का यूज करेंगे और यहाँ पर हम राउंडेड हाइफन फुल डिफाइन कर देंगे, ये क्लास डिफाइन कर देंगे ताकि रेडियस में दिखे। बस इतना करना है। अभी यहाँ पर देखेंगे तो इमेज आपको दिखेगा, ये देखिए इमेज आ गया। नेम नहीं आ रहा, तो नेम इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि यहाँ पर देखिए आपने टेबल में यानी कि डेटा इंडेक्स का वैल्यू नेम डिफाइन कर रखा है, इसको आपको फुल नेम करना होगा तब आपको वहाँ पर दिखेगा। और की में भी आप यहाँ पर फुल नेम डिफाइन कर दीजिए, ठीक है।
नोटिस करिए अब यहाँ पर नेम भी आ जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे तो बड़े साइज़ का फोटो दिखेगा। एक बार में यहाँ पर चार डेटा दिख रहा है, एक बार में पाँच डेटा दिखेगा और अगला डेटा अगले वाले उसमें पेजिनेशन में चला जाएगा जब आप और भी डेटा इंसर्ट करेंगे। डेटा आ गया, डिलीट का काम करेंगे, लेकिन उससे पहले एक और डेटा यहाँ से जरा इंसर्ट करिए। तो मैंने यहाँ से फोटो चूज़ कर लिया, कोई भी फोटो चूज़ कर लूँगा मैं, और मैंने पूरा फॉर्म पूरा फॉर्म फिल करके रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। नोटिस करिए डेटा रजिस्टर हो गया, लेकिन लाइव यहाँ पर नहीं आया। यहाँ पर डेटा लाइव आना चाहिए, लाइव डेटा है इसलिए हमने म्यूटेट को अभी थोड़ी देर पहले इंपोर्ट किया, आपको याद होना चाहिए। ऊपर की तरफ ये रहा। आपको क्या करना है, म्यूटेट से रीवैलिडेट कर देना, जिसका आप गेट रिक्वेस्ट करो। तो गेट गेट रिक्वेस्ट हम इसका कर रहे हैं रजिस्टर का, बस इसी को आप इसी को आपको म्यूटेट कर देना जब आपका रजिस्ट्रेशन होता है तब, यानी कि रीवैलिडेट कर देना। तो ये जो ऑन फिनिश है इसी के ठीक नीचे, यानी कि इसी में आपको ये जो आपका सेट इमेज यूआरएल आपने नल किया है ना, म्यूटेट फंक्शन कॉल करना है और आपका म्यूटेट इस वाले एंड पॉइंट को, यानी कि स्लैश रजिस्टर को, इसको रीवैलिडेट कर देंगे। तो जैसे ही नया डेटा इंसर्ट होगा ना, ये सॉकेट बेस्ड कनेक्शन एस्टेब्लिश करता है। डेटाबेस में जब भी चेंजेस होगा ये ऑटोमेटिक तुरंत डेटा फेच करके आपको लाइव यहाँ पर शो कर देगा। इसकी टेस्टिंग कर लेंगे। तो फॉर्म फिल करिएगा ज़रा, पूरा फॉर्म फिल के करके रजिस्टर पे क्लिक कर दीजिए। नोटिस करिए डेटा रजिस्टर हो गया और लाइव यहाँ पर डेटा आ गया होगा। ये देखिए लास्ट में आया डेटा, ऐसा नहीं होना चाहिए, डेटा हमारा बिल्कुल शुरुआत में आना चाहिए, यहाँ पर फर्स्ट में डेटा आना चाहिए जब भी हम रजिस्ट्रेशन करें। तो उसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, यानी कि आप चाहते हो जो लास्ट में डेटा इंसर्ट हो वो सबसे पहले दिखे, तो उसके लिए आपको थोड़ा बहुत चेंजेस करना होगा। आपका फाइंड फंक्शन आपने कॉल किया है वहाँ पर आ जाइए। तो ये सर्विसेज के अंदर से, यानी कि जो आपका सर्विसेज फोल्डर होगा backend के अंदर, उसके अंदर से डीबी सर्विस को ओपन कर लीजिएगा। और यहाँ पर आपका देखिए गेट, आपने गेट रिकॉर्ड कहाँ कॉल किया है, ये देखिए, यानी कि Read रिकॉर्ड फंक्शन है इसके लिए डॉट आपको सॉर्ट फंक्शन कॉल करना है और सॉर्ट फंक्शन को आपको एक ऑब्जेक्ट डिफाइन करना है इस तरीके से, उसमें अंडरस्कोर आईडी के नाम से प्रॉपर्टी सेट करना है और इसका वैल्यू माइनस वन डिफाइन कर देना है। तो जो सबसे लास्ट में डेटा इंसर्ट वो आपको सबसे पहले दिखेगा। ये देखिए सुमन अभी सबसे पहले दिखा, ठीक है। तो जब भी आप नया डेटा इंसर्ट करेंगे वो सबसे पहले आपको यहाँ दिखेगा। परफेक्ट। अब हमें डिलीट का काम करना है और अपडेट का काम करना है। तो ये जो दोनों बटन है ये कॉलम्स में ही है आपका। तो आइए ज़रा ऐप डॉट जे एस एक्स में और इसको मिनिमाइज़ कर दीजिए, ऑन फिनिश से इसको मिनिमाइज़ कर दीजिए। ऊपर की तरफ जाएंगे, ये जो आपका कॉलम्स होगा उसमें आपका दोनों बटन है, तो कॉलम्स को ओपन करिएगा। कॉलम्स को इस तरीके से ओपन कर लीजिएगा। सबसे नीचे वाला जो ऑब्जेक्ट होगा देखिए इसमें आपको डिलीट फील्ड और एडिट फील्ड, इसको फाइंड कर लेना है कंट्रोल एफ करके, बटन दिख जाएगा। ऑन क्लिक इसमें डिफाइन करेंगे, कॉलबैक को डिफाइन करेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर हम आईडी भेज देंगे, यानी कि डिलीट जब करेंगे तो हमें आईडी भेजना होगा ना डिलीट करने के लिए। तो ओबीजे के अंदर से डॉट अंडरस्कोर आईडी इसके नाम से प्रॉपर्टी यहाँ से भेज दीजिए। अब ये जो ऑब्जेक्ट है ये कहाँ से मिलेगा मैं बताता हूँ। इसको कॉपी कर लीजिए जरा कंट्रोल सी करके, इसको आपको एडिट के अंदर भी डिफाइन करना है। तो ये एडिट वाला बटन है, यहाँ पर आपको पे, पेस्ट करना है और यहाँ पर आपको पूरा ऑब्जेक्ट भेजना है, सिर्फ आईडी नहीं, पूरा ऑब्जेक्ट भेजिएगा। और ये ऑब्जेक्ट इसको कहाँ से मिलेगा, ये जो रेंडर है ना, इसका जो पैरेंथेसिस ये वाला होगा, इसमें पहला आर्गुमेंट आपको अंडरस्कोर, दूसरा आर्गुमेंट आपको ओबीजे रिसीव कर लेना है, यानी कि ऑब्जेक्ट को रिसीव कर लेना है। तो जो आपका डेटा आपने पास किया ना टेबल में, उसी का एक एक ऑब्जेक्ट इसमें आ जाएगा और उसी ऑब्जेक्ट के अंदर से आपने नीचे आईडी भेजा है डिलीट वाले में और इस एडिट वाले में आपने पूरा ऑब्जेक्ट ही भेज दिया है। तो पूरा ऑब्जेक्ट ही भेजना था इसमें, ठीक है। अब इसको आपको मिनिमाइज कर देना है और यहाँ पर नीचे की तरफ आ जाइए, फीचर के ठीक नीचे ये जो आपका ऑन फिनिश है इसके ठीक ऊपर एक कांस्टेंट बनाना ज़रा इस तरीके से ऑन डिलीट के नाम से, ऑन डिलीट। अच्छा, हमने फंक्शन तो कॉल ही नहीं किया ये वाला, ठीक है, कोई नहीं, कॉल कर लेंगे। ऑन डिलीट के नाम से फंक्शन कॉल करिए और यहाँ पर आपको आईडी रिसीव कर लेना है और आईडी को आपको यहाँ पर अलर्ट कर देना है। समझ में आ जाएगा, मैं आपको बताता हूँ ये चीज़। अलर्ट जरूर ऑन डिलीट के नाम से फंक्शन बनाना है और इसमें आईडी रिसीव करके अलर्ट कर देना आईडी को। ऑन एडिट के नाम से फंक्शन बनाना है, ऑब्जेक्ट रिसीव करके ऑब्जेक्ट को अलर्ट कर देना है। अभी ऊपर की तरफ चलिए कॉल्यूम्स में, तो कॉल्यूम्स में जाएंगे और जो आपने अभी फंक्शन को यानी कि यहाँ पर कॉल बैक डिफाइन किया ना, यहाँ पर ये जो डिलीट वाला होगा इसमें ऑन डिलीट फंक्शन कॉल करना है यहाँ पर, और इसमें आपको ऑब्जेक्ट आईडी भेजना है। ऊपर की तरफ यहाँ पर आपको ऑन एडिट फंक्शन कॉल करना है, तो ऑन एडिट इसके नाम से अभी फंक्शन आपने बनाया है, इसको कॉल करना है, इसमें ऑब्जेक्ट भेजना है। इसकी टेस्टिंग करेंगे तो यहाँ पर आएंगे, डिलीट पे जैसे आप क्लिक करेंगे देखिए आईडी आपको मिल जाएगा, और जब आप एडिट पे क्लिक करेंगे तो आपको ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट मिल जाएगा, ठीक है ना। किसी के भी डिलीट पे क्लिक करेंगे या किसी के भी एडिट पे क्लिक करेंगे तो आपको डेटा मिल जाएगा। यानी कि डिलीट जब करेंगे तो हमें सिर्फ आईडी की ज़रूरत है, इसलिए आईडी मिल रहा है, और हमें एडिट पे क्लिक करने पे ऑब्जेक्ट की आवश्यकता है। तो पहले डिलीट कर लेते हैं। तो ऊपर की तरफ जाएंगे, यानी कि सॉरी नीचे की तरफ आ जाइए, जो आपका ऑन डिलीट है उसमें सबसे पहले तो इसको असिंक्रोनियस बना दीजिए। मैंने असिंक कीवर्ड डिफाइन कर दिया और यहाँ ट्राई ब्लॉक को स्टार्ट करना है, कैच ब्लॉक को स्टार्ट करना है, रिसीव कर लेना है एरर को, यानी कि ई आर आर के नाम से रिसीव करिएगा। और जो आपका एंटिटी वाला मैसेज है उसके अंदर से एरर फंक्शन कॉल करेंगे, अनेबल टू डिलीट ये मैसेज दे देंगे। ट्राई ब्लॉक के अंदर आ जाइए, वेट कीवर्ड का करेंगे और यहाँ पर हमें एक्सीओएस के अंदर से, यानी कि जो हमारा एक्सीओएस है उसके अंदर से डॉट डिलीट के नाम से फंक्शन कॉल करना है और यहाँ पर हमें बैकटिक के अंदर अपना एंड पॉइंट डिफाइन करना है। तो एंड पॉइंट हमारा क्या है, स्लैश रजिस्टर स्लैश हमें आईडी भेजना होगा, तो डॉलर के साथ आईडी ये वाला भेज दीजिए, ये जो आपने रिसीव किया है तो आपको यहाँ से भेज देना है। और बस आपको इस एंड पॉइंट का रिक्वेस्ट करना, डिलीट हो जाएगा डेटा। मैसेज डिफाइन कर दीजिए, तो मैसेज के अंदर से यानी कि डॉट सक्सेस फंक्शन कॉल करेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर हम डिफाइन कर देंगे डेटा डिलीटेड सक्सेसफुली। तो कुछ भी आप मैसेज डिफाइन कर सकते हो, जो भी आपको मीनिंगफुल मैसेज लगे वो आप डिफाइन कर दीजिए। यही एंड पॉइंट डिफाइन करिएगा। इसके साथ आपको आईडी भेजना है, तो आईडी ऑलरेडी आपने यहाँ रिसीव किया है, इसको भेज देंगे, बस डेटा डिलीट हो जाएगा तुरंत। और फिर इसके बाद हमें म्यूटेट कर देना है ताकि तुरंत हमें जो है चेंजेस दिख जाए। तो म्यूटेट को यानी कि रीवैलिडेट कर देंगे हम। तो यहाँ पर आपको डिफाइन रजिस्टर का आपको म्यूटेट कर, यानी कि जो आपका एंड पॉइंट है जिसका आप गेट रिक्वेस्ट करते हो उसी को कभी भी म्यूटेट किया जाता है, तो इसको आप म्यूटेट कर दीजिएगा। आइए ज़रा डिलीट की टेस्टिंग कर लेते हैं। यहाँ पर आ जाएंगे, मैंने इस पर डिलीट पे क्लिक किया, ये देखिए डिलीट डेटा सक्सेसफुली, और यहाँ से डेटा चला गया। ये देखिए अभी ये वाला फोटो है, मैं इसको डिलीट करूँगा, तो मैंने डिलीट पे क्लिक किया, ये देखिए चला गया ना, डेटा डिलीटेड सक्सेसफुली, और लाइव यहाँ से डेटा चला जा रहा है।
अभी हमें क्या करना है, अब हमें एडिट पे क्लिक करते ही सबसे पहले ये फॉर्म ओपन करना है। जैसे एडिट पे क्लिक होगा, यानी कि ये फॉर्म ओपन करना है, तो उसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको। नीचे की तरफ आ जाइए, आपको फॉर्म ओपन करने के लिए सेट मॉडल इसके नाम से आपके पास एक कांस्टेंट है ऊपर की तरफ, उसको फंक्शन ग्रुप में कॉल करना है, इसको ट्रू कर देना है, यानी कि इसमें ट्रू असाइन कर देना है। तो नोटिस करिए जैसे ही आप इसके एडिट पे क्लिक करेंगे मॉडल आपका ओपन हो जाएगा। ये देखिए है ना, एडिट पे जैसे हमने क्लिक किया ओपन हो गया मॉडल। अब हमें क्या करना है, इसमें डेटा फिल करना है। जैसे ही मॉडल ओपन होगा पूरा डेटा फिल करना है, तो उसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको डेटा फिल करने के लिए। ये जो आपका आर ई जी फॉर्म है ना, आर ई जी फॉर्म आपका कांस्टेंट होगा ऊपर की तरफ, इसी के अंदर से dot set fields value, set fields value इसके नाम से फंक्शन है, इसमें आपको ये ऑब्जेक्ट डिफाइन कर देना है। जब आप ये ऑब्जेक्ट डिफाइन करेंगे ना, जैसे आप एडिट पे क्लिक करेंगे प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग डेटा डेटा रीड करके सभी इनपुट फील्ड में फिल कर दिया जाएगा। देखिए मैंने एडिट पे क्लिक किया, अच्छा एरर आ गया। एरर इसलिए आता है, देखिए कंसोल में जाएंगे ना तो आपको पता चल जाएगा एरर क्यों आया है। चलिए मैं आपको ऐसे ही बता देता हूँ एरर क्यों, रीज़न क्या है एरर आने का। जो इसमें यानी कि जो आपका फॉर्म है ना, फॉर्म, उसमें आपको याद होना चाहिए कि एक इनपुट यानी कि एक इनपुट फील्ड है जिसका नेम कीवर्ड का यानी कि जिसका टाइप फाइल है, जहाँ से हम प्रोफाइल अपलोड करते हैं, उसमें आप वैल्यू अपडेट नहीं कर सकते हो। यानी कि अगर इस ऑब्जेक्ट में प्रोफाइल जाएगा ना तो वो एरर आएगा, इसलिए जब भी एडिट होगा तो हम डिलीट कर देंगे प्रोफाइल को उस ऑब्जेक्ट के अंदर से। तो डिलीट का यूज करिएगा और ये जो ऑब्जेक्ट है इसके अंदर से डॉट प्रोफाइल, इसको आप डिलीट कर दीजिए, ठीक है। तो प्रोफाइल को आपको इस ऑब्जेक्ट के अंदर से डिलीट कर देना है। अभी जैसे आप एडिट पे क्लिक करेंगे ना, वो ऑब्जेक्ट के अंदर से डिलीट हो जाएगा और फॉर्म आपका फिल हो जाएगा। ये देखिए पूरा फॉर्म फिल हो गया, ठीक है, फॉर्म फिल हो गया। इसके साथ साथ हमें बटन को कंट्रोल करना है, तो हम एक स्टेट हैंडल करेंगे। ऊपर की तरफ जाइए ज़रा, ऊपर की तरफ, और एक स्टेट बनाइए ज़रा। तो ऊपर की तरफ जाएंगे और किसी को हम कॉपी कर लेंगे, जैसे ये इमेज यूआरएल और है ना, इसको कॉपी कर लीजिए। मैंने आईडी के नाम से और सेट आईडी इसके नाम से मैंने एक स्टेट बनाया। डिफ़ॉल्ट वैल्यू नल रखिएगा, ठीक है। तो आईडी में क्या है, डिफ़ॉल्ट नल। अभी सेट आईडी के हेल्प से हम इसमें आईडी अपडेट करेंगे जब एडिट पे क्लिक होगा, क्योंकि हमें आईडी की आवश्यकता है दूसरे फंक्शन में। तो नीचे की तरफ आइए, ऑन एडिट, ठीक है। ये देखिए फॉर्म फिल करने के बाद आपको सेट आईडी को कॉल करना है और ये जो आपका ओबीजे है इसी के अंदर से dot underscore ID read करके उसमें डाल देना है, ठीक है। तो अभी जैसे आप एडिट पे क्लिक करेंगे ना, वो जो आपका जहां पर आपने आईडी में नल डिफाइन किया उसमें आईडी चला जाएगा। तो उसके हेल्प से हम इस बटन को भी कंट्रोल कर लेंगे। तो बटन को कंट्रोल करने के लिए नीचे की तरफ आ जाइए, नीचे की तरफ, और लास्ट में जो आपका फॉर्म आइटम होगा जिसमें बटन होगा, ये देखिए ये बटन है, इसको मिनिमाइज करिए, कंट्रोल एक्स कर लीजिए और यहाँ पर आपको करली ब्रैकेट को स्टार्ट करना, चेक करना क्या आईडी में कुछ है। अगर आईडी में कुछ है इसका मतलब हम अपडेट करने जा रहे हैं, क्योंकि जब आप एडिट पे क्लिक करेंगे तभी तो आईडी में आईडी जाएगा, नहीं तो नल रहेगा। तो वही हमने चेक किया क्या आईडी में कुछ है, अगर है तो हम अपडेट कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम बटन को कंट्रोल करेंगे थोड़ा, इस बटन को आप मिनिमाइज करके फॉर्मेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आपको करली यानी कि कॉलन का सिंबल देना है, फिर से सेम बटन पेस्ट करना है, ठीक है। और इस बटन को मिनिमाइज करके फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर देंगे।
तो अगर आप एडिट करेंगे ना, यानी कि जब आप एडिट करेंगे तो ये ब-, ये वाला बटन दिखेगा, और जब आप सबमिट करेंगे तो ये, यानी कि जब आप Create करेंगे तो ये बटन दिखेगा। तो अब जो पहला बटन है उसको ओपन करिएगा। इसमें सबसे पहले इसका कलर चेंज कर दीजिए। तो मैंने ब्लू की जगह यहाँ पर रोज डिफाइन कर दिया, और जो टेक्स्ट लिखा होगा रजिस्टर नाउ, आपको यहाँ पर डिफाइन कर देना है Update नाउ। तो नोटिस करिए अभी आपने क्या किया, जैसे आप एडिट पे क्लिक करेंगे ये देखिए Update नाउ का बटन दिखा, लेकिन जब मैं क्लोज करूंगा ना और यहाँ पर क्लिक करूंगा तब भी Update नाउ का बटन दिखेगा। ठीक है, तो मैं चाहता हूँ जब मैं क्लोज करूँ तो ये और Create करने पे ये Update नाउ का बटन ना दिखे, यहाँ पर फिर से सबमिट का आ जाए। ठीक है, और फॉर्म भी रीसेट होना चाहिए। तो उसके लिए आपका जो मॉडल है उसमें जाना होगा। तो ऊपर की तरफ जाइए, जो आपका मॉडल है देखिए कहाँ पर, ऊपर की तरफ जाइए, मॉडल में आपको ये, ये रहा मॉडल आपका, सॉरी, अ, मॉडल कहाँ है, ये हाँ ये रहा मॉडल आपका, तो ओपन करिए। इसमें देखिए ऑन कैंसिल के नाम से एक इवेंट डिफाइन है और सेट मॉडल डिफाइन है यहाँ पर। ठीक है, तो आपको क्या करना है, ये जो सेट मॉडल है इसको कंट्रोल एक्स कर लेना है और यहाँ पर आपको ऑन क्लोज के नाम से एक फंक्शन कॉल करना है। इस ऑन क्लोज को हम डिफाइन करेंगे ऊपर की तरफ। तो ऊपर की तरफ चलिए, जो रिटर्न है इसके ठीक ऊपर आपको क्या करना है, एक कांस्टेंट बनाना है ज़रा इस तरीके से ऑन क्लोज के नाम से। तो कांस्टेंट बनाइए ज़रा ऑन क्लोज के नाम से, और यहाँ पर ऑन क्लोज के नाम से कांस्टेंट बनाना है, कॉल बैक डिफाइन करना है इस तरीके से। और यहाँ पर आपको सेट मॉडल को सबसे पहले फॉल्स करना है, इसे मॉडल हाइड हो जाएगा। उसके बाद आपको सेट आईडी फंक्शन कॉल करना है, इसमें आपको नल Update कर देना है और फॉर्म को भी रीसेट कर देना है। तो फॉर्म रीसेट करने के लिए आर ई जी फॉर्म इसको कॉल करेंगे, यानी कि इसके अंदर से डॉट रीसेट फील्ड इस नाम से फंक्शन होता है, इसको आपको कॉल कर लेना है सिंपल। ठीक है, तो नोटिस करिए अभी आप क्या करें, क्या किया आपने। जब आप एडिट पे क्लिक करेंगे और बिना Update के अगर आप क्लोज कर देते हो ना और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए रजिस्टर नाउ का बटन दिखेगा और फॉर्म भी रीसेट दिखेगा। ठीक है, ये देखिए एडिट पे क्लिक करेंगे, अभी यहाँ पर सारा फॉर्म फिल है, हम मान लो Update कर रहे हैं, तो अगर आप Update कर देंगे तो ठीक है, अगर आपने क्लोज कर दिया तो नोटिस करिए यहाँ पर आपका जब आप दोबारा इस पर क्लिक करेंगे ना तो फिर से सबमिट का बटन दिखेगा, यानी कि रजिस्टर वाला। अब जब हम एडिट करें, यानी कि हमने इसको अगर एडिट किया और यहाँ पर क्लिक करने पे हमारा Update होना चाहिए डेटाबेस के अंदर ये डेटा, तो इसके लिए भी हमारे पास एक फंक्शन होगा Update के नाम से। तो ये जो आपका ऑन फिनिश है ना, इसी को कॉपी कर लीजिए कंट्रोल सी करके, इसी के ठीक नीचे आप यहाँ पर पेस्ट करिए और ऊपर की तरफ जाइए, सबसे पहले इस फंक्शन का नाम चेंज कर दीजिए। तो ऑन फिनिश आपने इसको एक डिफाइन कर रखा है, इसके नीचे भी आपने कॉपी पेस्ट किया तो ऑन फिनिश के नाम से आ जाएगा। अब इसको आप ऑन Update कर दीजिए। ठीक है, तो ऑन Update ये हम डिफाइन कर देंगे। इस फंक्शन को हमें कब कॉल करना है इसको भी आपको समझना होगा। तो नीचे की तरफ जो आपका फॉर्म है उसमें आइए जरा, ये फॉर्म है ना, इसमें देखिए ऑन फिनिश इवेंट डिफाइंड है। सबसे पहले आप चेक करिए क्या आईडी में आईडी है, अगर आईडी इसका मतलब हम Update करने जा रहे हैं तो हम ऑन Update वाला कॉल कर लेंगे, और अगर आईडी नहीं है तो ऑन फिनिश वाला कॉल होगा, यानी कि हम Create कर रहे हैं। तो आईडी में आईडी कब जाएगा, जब आप एडिट पे क्लिक कर देंगे तब। तो ये अभी ऑन जब आप सबमिट करेंगे ना तो ऑन Update फंक्शन कॉल होगा, और Update करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ऑलरेडी आपका सारा कोड है, हमने कॉपी किया है ना, तो ऑन Update फंक्शन के अंदर आ जाइए और सिंक डिफाइंड रहेगा।
देखिए अगर आप Update कर रहे हैं यहाँ से, समझिए ज़रा, तो अगर हम इमेज नहीं चूज़ करते हैं तो इमेज नहीं Update होना चाहिए। मान लीजिए हमने इसके एडिट पे क्लिक किया तो ये इमेज नहीं चेंज होना चाहिए, ठीक है। तो अगर हमने इमेज नहीं चूज़ किया तो वही प्रीवियस वाला इमेज रहना चाहिए। तो उसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। अगर आपने इमेज चेंज किया तो इमेज यूआरएल में इमेज जाएगा और वो चेंज हो जाएगा। अगर आपने इमेज नहीं सेलेक्ट किया है तो आपको कुछ नहीं करना है, ये जो आपने इक्वल टू लगाया है ये स्ट्रिंग हटा देना है और स्ट्रिंग हटाने के बाद टर्मिनेट करना है और इसके पहले आपको Delete लगा देना है ताकि प्रोफाइल वाला जो आपका प्रॉपर्टी है वो Delete हो जाए, यानी कि इस वैल्यूज के अंदर से। अगर आपने Delete नहीं किया तो डमी यूआरएल इंसर्ट हो जाएगा, यानी कि डमी यूआरएल Update हो जाएगा इमेज के जगह पे, इसलिए इसको Delete कर देंगे अगर हमें Update नहीं करना है इमेज को। तो अगर आपने Update किया तो ये Update हो जाएगा जो नया इमेज है, कोई इशू नहीं है इससे। अब नीचे की तरफ आइए थोड़ा, अवेट एक्सयूएस पोस्ट नहीं, आपको पुट फंक्शन कॉल करना है यहाँ पर और रजिस्टर का रिक्वेस्ट करना है। तो पुट फंक्शन कॉल करेंगे Update करने के लिए, रजिस्टर का रिक्वेस्ट करेंगे, लेकिन आपको आईडी देना होगा। तो इसको हटाइएगा, बैकटिक के अंदर आपको स्लैश रजिस्टर और स्लैश डॉलर के साथ टेम्पलेट लेटर, इसके अंदर आईडी। तो आईडी कैसे मिलेगा, आपका स्टेट है ऊपर की तरफ, उसको आपको यहाँ डिफाइन कर देना है और वैल्यूज, यानी कि वैल्यूज भेज देंगे जो आपका पूरा डेटा है, डेटा भेजेंगे तभी तो, ठीक है। उसके बाद देखिए सेट मॉडल फॉल्स, यानी कि मॉडल जो है क्लोज हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन फॉर्म रीसेट हो जाएगा, सेट इमेज यूआरएल इसका नल हो जाएगा, ठीक है, और आईडी को भी आपको नल कर देना है। तो सेट आईडी इसको यहाँ पर आपको क्या कर देना है, नल। म्यूटेट, रजिस्टर को म्यूटेट कर देंगे ताकि लाइव चेंजेस दिख जाए। रजिस्ट्रेशन सक्सेस की जगह यहाँ पर हम डिफाइन कर देंगे Update सक्सेस। नीचे की तरफ कैच ब्लॉक में ये जो दो लाइन है इसको हटा दीजिए, रिटर्न और इफ हटा दीजिए। हटाने के बाद यहाँ पर आपको अनेबल टू Update डेटा ये डिफाइन कर देना है, ठीक है। बस इतना करना है। इसकी अब हम टेस्टिंग कर लेते हैं। आज ये जरा आउटपुट में आ जाइए, एक बार पेज रिफ्रेश कर लेंगे, इस तरीके से पेज रिफ्रेश कर लीजिएगा। और ये मैं इसको, यानी कि इसमें देखिए ये वाला फ़ोटो है ना, मैं इसके एडिट पे क्लिक करूंगा और ये मैं फ़ोटो Update कर देता हूँ। तो मैं यहाँ से फ़ोटो चूज़ कर लूँगा, कोई भी ओपन कर लिया और देखिए जस्ट फॉर कोड लिखा हुआ है, मैं यहाँ पर अमित लिख देता हूँ। मैंने एम आई टी मैंने लिख दिया। चलिए ठीक है, Update पे क्लिक करेंगे, नोटिस करिए लाइव एम आई टी आ गया और ये फोटो भी चेंज हो गया, ये देखिए, है ना। इस तरीके से इसको अगर आप इस फोटो को चेंज करना चाहते हैं, इसके नीचे वाले को, तो यहाँ एडिट पे क्लिक करेंगे और फोटो यहाँ से हम चेंज कर देंगे। यहाँ पर क्लिक किया, यानी कि फ़ोटो नया चूज़ किया और आलोक कुमार लिखा हुआ है, मैं यहाँ पर सुमन लिख देता हूँ। Update पे क्लिक करेंगे, फ़ौरन यहाँ पर Update हो जाएगा और ये देखिए फ़ोटो भी चेंज हो गया, ठीक है। तो इसमें आपको इंसर्ट करना, Update करना, Delete करना, रेस्ट एपीआई बिल्ड करना, सक्सेसफुली बताया गया एक्सयूएस का यूज़ करना और एस डब्ल्यू आर का यूज़ करना। किसी भी तरह का अगर आपको इशू है तो ज़रूर पूछिए, आपकी हेल्प की जाएगी। और इसी तरीके के और भी बड़े project अगर आप चाहते हो तो कमेंट करके बताइए, और कमेंट करेंगे तभी आपको project जाएगा, ठीक है। तो अगर आप और भी बड़े project चाहते हो MERN stack में तो कमेंट करिए, ज़रूर मैं बनाऊंगा। I hope चीज़ें क्लियर होंगी। किसी भी तरह का इशू है ज़रूर पूछिए, आपकी हेल्प कर दी जाएगी।
ज्वाइन करिए व्हाट्सएप ग्रुप को डिस्क्रिप्शन से और मैसेज करिए, हेल्प कर दी जाएगी। Thanks for enjoying the education of just for code. See you soon. जय हिंद, जय भारत।